स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर अपने इस YouTube channel में दीपा पांडे के साथ। साथियों, हम सब जानते हैं कि क्राइम करना यानी अपराध करना एक जुर्म होता है, जिसके लिए उस अपराधी को कानूनी रूप से सज़ा भी दी जाती है, यानी उसे सज़ा दी जाती है ताकि वह भविष्य में फिर ऐसा काम ना करे। लेकिन हमारे समाज में कुछ तत्व, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ऐसे में अपराधी की मदद करते हैं, उन्हें छुपा कर रखते हैं या शरण देते हैं ताकि उन्हें कानून की पहुंच से दूर रखा जा सके और उन्हें सज़ा से बचाया जा सके। तो ऐसे में क्या आप जानते हैं कि एक अपराधी की मदद करना, उसे कानून से बचाकर रखना भी एक अपराध ही है, जिसकी सज़ा आईपीसी की धारा 212, 216 और 216A में दी गई है। लेकिन साथियों ध्यान दीजिएगा कि इन धाराओं का, ये जो धाराएं हैं, इनका एक अपवाद भी है। यहाँ पर पति और पत्नी के पवित्र रिश्ते को ध्यान में रखते हुए उन पर यह कानून लागू नहीं होता। यानी अगर पति या पत्नी एक दूसरे को किसी जुर्म के लिए कानून की पहुंच से दूर रखते हैं यानी छुपाने की कोशिश करते हैं, तो उन्हें इन धाराओं के तहत सज़ा नहीं मिल सकती और बाकी जो लोग होते हैं उन पर यह कानून लागू होता है। तो चलिए अब समझते हैं कि क्या कहती है ये धाराएं। जैसा कि आप अपनी कंप्यूटर या मोबाइल स्क्रीन पर पढ़ भी सकते हैं, आईपीसी की धारा 212 सेक्शन 212 के अनुसार जब भी कोई अपराध घटता है और उसके बाद अगर कोई व्यक्ति जानबूझकर उस अपराधी को आश्रय या शरण देता है या फिर छुपाने की कोशिश करता है ताकि उस अपराधी को कानून की सज़ा से बचाया जा सके, तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को आईपीसी की इस धारा 212 के तहत उस घटे हुए अपराध के तहत सज़ा दी जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि अगर घटे हुए अपराध की सज़ा कैपिटल पनिशमेंट मृत्यु दंड है, तो मदद करने वाले व्यक्ति को 5 साल तक की सज़ा और जुर्माना हो सकता है। अगर वो अपराध आजीवन कारावास या 10 साल तक के कारावास की सज़ा का है, तो उस व्यक्ति को जिसने उसकी मदद की थी उसे 3 साल तक की सज़ा और जुर्माना हो सकता है। और अगर घटा हुआ अपराध 1 साल तक की सज़ा वाला है, तो मददगार को उस सज़ा के 1/4 भाग की सज़ा होगी जुर्माने के साथ। एग्जाम्पल के लिए, ए जानता था कि बी ने डकैती की है और फिर भी बी को बचाने के लिए उसने उसे छुपाया, जिसकी सज़ा यानी बी ने जो डकैती की थी उसकी सज़ा थी आजीवन कारावास। तो यहाँ ए को बी की मदद करने के लिए 3 साल तक की सज़ा होगी और जुर्माना भी देना पड़ेगा। तो साथियों, जैसा कि हम समझ गए हैं कि किसी भी अपराधी की जानबूझकर मदद करना, उसे कानून से बचा कर रखना ताकि उसे सज़ा ना हो, ये एक अपराध है जिसके लिए सेक्शन 212 के तहत उस व्यक्ति को सज़ा मिल सकती है। और इसके अलावा आईपीसी में 2 सेक्शन और हैं जो इस प्रकार के अपराध को कवर करते हैं। जैसे अगर कोई अपराधी पुलिस या किसी लॉफुल कस्टडी से भाग जाता है या फिर जिसको पकड़ने के आदेश पारित हुए हैं, अगर कोई व्यक्ति जानबूझकर कानून से बचाने के लिए उस व्यक्ति को छुपाता है या शरण देता है तो उसे आईपीसी की धारा 216 सेक्शन 216 के तहत सजा हो सकती है। और अगर कोई व्यक्ति जानबूझकर किसी डाकू को या किसी लुटेरे को शरण देता है तो उसे आईपीसी की धारा 216A के तहत 7 साल तक का आजीवन कारावास की सजा हो सकती है जुर्माने के साथ साथ। लेकिन जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया था कि ये सभी केसेस पति और पत्नी के रिश्ते पर लागू नहीं होते। पति और पत्नी इनका अपवाद है, उन पर ये कानून लागू नहीं होता। और इसके अलावा आपको एक बात और बता दें कि ये जो धाराएं हैं इनके अंदर हुआ अपराध एक संगीन अपराध होता है जिसमें समझौते के बाद भी केस को वापस नहीं लिया जा सकता, लेकिन ये एक बेलेबल ऑफेंस भी है। तो आशा है दोस्तों कि आपको हमारी आज की ये जानकारी समझ आई होगी और आपके काम भी ज़रूर आएगी। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।